हेलो फ्रेंड्स, हमने अपनी लास्ट की वीडियो में हार्डवेयर पढ़ा और हार्डवेयर के जितने कंपोनेंट्स थे वो पढ़े। आज की वीडियो में हम सॉफ्टवेयर के बारे में पढ़ेंगे कि सॉफ्टवेयर क्या होता है और ये कितने प्रकार के होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। कंप्यूटर से कार्य कराने के लिए जो आदेश या निर्देश मनुष्य द्वारा कंप्यूटर को दिए जाते हैं, उन निर्देशों के समूह को प्रोग्राम कहते हैं तथा इन्हीं प्रोग्रामों का समूह सॉफ्टवेयर कहलाता है। इन्हें न देखा जा सकता है और ना ही छुआ जा सकता है। कम सॉफ्टवेयर के बिना कंप्यूटर हार्डवेयर का एक निर्जीव बक्सा है। सॉफ्टवेयर को कंप्यूटर की आत्मा कहा जाता है। कंप्यूटर सॉफ्टवेयर मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, पहला सिस्टम सॉफ्टवेयर और दूसरा है आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो अब जान लेते हैं सिंपल भाषा में। तो सॉफ्टवेयर कंप्यूटर के बेभाग कहलाते हैं जिन्हें हम छू नहीं सकते, ठीक है, जो हमें दिखाई नहीं पड़ते, जिन्हें ना हम छू सकते हैं ना हमें देख सकते हैं, ठीक है, तो बेभाग सॉफ्टवेयर कहलाते हैं। हमने पढ़ा था कि कंप्यूटर को हम निर्देश देते हैं, किसके माध्यम से देते हैं? तो इनपुट डिवाइसेस के माध्यम से हम कंप्यूटर को निर्देश देते हैं। तो जो निर्देश हम देते हैं उनका जो समूह होता है उसे हम प्रोग्राम कहते हैं। जो जितने भी निर्देश होते हैं उनका जो समूह होगा उसे हम प्रोग्राम कहेंगे। लेकिन जो प्रोग्राम्स के समूह होते हैं, जो भी प्रोग्राम्स हैं जितने भी हैं, उन सभी के समूह को हम सॉफ्टवेयर कहते हैं, ठीक है। इन्हें देखा भी नहीं जा सकता और ना इन्हें छुआ जा सकता है। अगर कंप्यूटर का सॉफ्टवेयर हटा दो, ठीक है, तो कंप्यूटर में कुछ नहीं बचेगा, सिर्फ डब्बा बचेगा, ठीक है। सीपीयू का कोई यूज़ नहीं है, माउस का कोई यूज़ नहीं है, कीबोर्ड का कोई यूज़ नहीं है, अगर उसमें सॉफ्टवेयर नहीं होगा तो। तभी कहा गया कि सॉफ्टवेयर के बिना कंप्यूटर हार्डवेयर एक निर्जीव बक्सा है। और सॉफ्टवेयर को कंप्यूटर की आत्मा कहा जाता है, याद रखिएगा। इसके दो पार्ट थे, एक सिस्टम सॉफ्टवेयर, दूसरा है आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। अब इनके बारे में हम पढ़ेंगे। पहला है सिस्टम सॉफ्टवेयर। 2019 में डीएलएड के एग्जाम में ये आया है। सिस्टम सॉफ्टवेयर कंप्यूटर से स्थायी रूप से जुड़ा होता है एवं कार्यों को करने के लिए प्रोग्राम हेतु अनुमति प्रदान करता है। यह अन्य सॉफ्टवेयर को चलाने के लिए एक प्लेटफॉर्म उपलब्ध कराता है। अब इनके कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं कि सिस्टम सॉफ्टवेयर के क्या-क्या टाइप हैं। कुछ सिस्टम सॉफ्टवेयर निम्नलिखित हैं। पहला है इसका ऑपरेटिंग सिस्टम। इसके अंतर्गत आपको विंडो, लिनक्स, यूनिक्स, ठीक है, उबंटू ऐसे नाम सुनने को मिलते होंगे। और फिर सेकंड है लैंग्वेज ट्रांसलेटर। इसमें आपको कंपाइलर, असेंबलर और इंटरप्रेटर, ठीक है, ये सुनने को मिलते हैं। देखिए, आप सभी को पता है कि कंप्यूटर कोई भी कार्य स्वयं नहीं करता, उसे उसके लिए निर्देश देने पड़ते हैं, ठीक है, कार्य करने के लिए। और कंप्यूटर को यह निर्देश कब देने कि उसे कब, क्या और कैसे करना है, तो इन निर्देशों को हमने क्या किया है, श्रृंखलाबद्ध रूप से कंप्यूटर की भाषा में ही तैयार कर रखा है, ठीक है। कंप्यूटर की भाषा में ही हम तैयार करते हैं उन निर्देशों को, ताकि जब हम उसे निर्देश दें तो वो कैसे, क्या, कब करना है तो वो सब कुछ कर सके, खुद ही कर सके, ठीक है। तो ऐसे जो श्रृंखलाबद्ध निर्देश होते हैं इनके समूहों को ही हम सॉफ्टवेयर कहते हैं, ठीक है, प्रोग्राम्स कह सकते हैं या सॉफ्टवेयर कह सकते हैं। फिर हमने पढ़ा कि सॉफ्टवेयर दो टाइप के होते हैं, सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर।
अब पहला हमने पढ़ा सिस्टम सॉफ्टवेयर। तो सिस्टम सॉफ्टवेयर हमने पढ़ा कि इस कंप्यूटर में स्थायी रूप से जुड़ा होता है, मतलब परमानेंटली ये जुड़ा रहता है और कार्यों को करने के लिए प्रोग्राम को अनुमति प्रदान करता है। जो भी हम प्रोग्राम चला रहे होते हैं, ठीक है, उन्हें अनुमति प्रदान करता है यही। और क्या करता है, अन्य सॉफ्टवेयर जो होते हैं उन्हें चलाने के लिए भी एक प्लेटफॉर्म उपलब्ध कराता है, मतलब अलग से जो हम सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं उनको भी यही प्लेटफॉर्म उपलब्ध कराता है। और क्या कराता है सिस्टम सॉफ्टवेयर। तो सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या करता है, यूज़र और कंप्यूटर के मध्य में कम्युनिकेशन करने, ठीक है, जो कम्युनिकेट हम करते हैं, कंप्यूटर के हार्डवेयर एवं अन्य सॉफ्टवेयर को नियंत्रित करने, मतलब जो कंट्रोल करता है अन्य सॉफ्टवेयर को संचालित करने एवं मेमोरी आदि कार्यों में होने वाली प्रक्रिया को सही प्रकार कार्य कराने के काम आता है। तो सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या करता है कि जब भी हम यूज़र जो काम कर रहा है कंप्यूटर के ऊपर, ठीक है, और जो प्रोग्रा-, प्रोग्राम्स वगैरह हैं कंप्यूटर के, उनके बीच में संबंध स्थापित करता है। जो भी अन्य हार्डवेयर वगैरह हैं जैसे सीपीयू, माउस वगैरह, ठीक है, इन्हें कंट्रोल करता है सिस्टम सॉफ्टवेयर और संचालित करता है कि कैसे ये काम करेंगे। और जो मेमोरी से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें होती हैं उनको भी यही सब कुछ कंट्रोल करता है जो सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है।
देखिए, अगर हम सॉफ्टवेयर की बात करते हैं तो सिस्टम सॉफ्टवेयर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में क्वेश्चन इसी से आता है, ठीक है। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर से इतने क्वेश्चन नहीं आते, तो आपको सिस्टम सॉफ्टवेयर के बारे में पूरा का पूरा पढ़ना है और डीपली पढ़ना है, ठीक है। तो सिस्टम सॉफ्टवेयर बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए और इसके जो पार्ट्स हैं उनके बारे में भी आपको आगे पढ़ने को मिलेगा, जिसमें ऑपरेटिंग सिस्टम आएगा, तो ऑपरेटिंग सिस्टम से भी क्वेश्चंस काफ़ी आते हैं। तो सिस्टम सॉफ्टवेयर आपको पूरा पढ़ लेना है।
कुछ पॉइंट्स भी इसके मैंने लिखे हैं कि यह यूज़र और हार्डवेयर के बीच इंटरफेस का निर्माण करते हैं, ठीक है, जो सिस्टम सॉफ्टवेयर होते हैं। फिर क्या है कि ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को एग्जीक्यूट करने के लिए प्लेटफॉर्म उपलब्ध कराते हैं, ये मैंने बताया ही था आपको। नए हार्डवेयर का प्रयोग करने के लिए सहयोग प्रदान करते हैं, सहायता देते हैं ये। और यह कंप्यूटर के मेंटेनेंस का कार्य करते हैं। और लास्ट है आपका कि ये कंप्यूटर को नियंत्रित करते हैं। तो ये थी सिस्टम सॉफ्टवेयर की कुछ करैक्टरिस्टिक्स या विशेषताएं कह सकते हैं। अब हम कुछ सिस्टम सॉफ्टवेयर की बात कर लेते हैं, जिसमें पहला आता है ऑपरेटिंग सिस्टम। वैसे अगला चैप्टर जो है वो ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में है, लेकिन थोड़ा बहुत इसके बारे में पढ़ लेते हैं। प्रत्येक कंप्यूटर में ऑपरेटिंग की आवश्यकता होती है, बिना इसके कंप्यूटर का प्रयोग नहीं किया जा सकता। यह यूज़र और कंप्यूटर के बीच इंटरफेस का निर्माण करता है, इसलिए ऑपरेटिंग सिस्टम थोड़ा इंपॉर्टेंट रहता है हमारे लिए, क्योंकि ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होगा तो कोई भी कंप्यूटर हम ऑपरेट नहीं कर पाएंगे, चला ही नहीं पाएंगे, ठीक है। तो ऑपरेटिंग सिस्टम बहुत ज़रूरी है। सेकंड सिस्टम सॉफ्टवेयर है आपका भाषा अनुवाद, जिसे हम लोग लैंग्वेज ट्रांसलेटर कहते हैं। ये ऐसे प्रोग्राम हैं जो विभिन्न प्रोसेसिंग भाषाओं में लिखे गए प्रोग्रामों का अनुवाद कंप्यूटर की मशीनी भाषा में करते हैं। यह अनुवाद करना इसलिए आवश्यक होता है क्योंकि कंप्यूटर केवल अपनी मशीनी भाषा में लिखे हुए प्रोग्राम का पालन कर सकता है। जैसे हम लोग इंडिया में रहते हैं तो हमें सिर्फ हिंदी आती है या इंग्लिश आती है, कोई चाइ-, चाइना में रहता है तो उसे चीनी भाषा आती है, ठीक है। तो हर लोगों की अपनी अपनी भाषाएं होती हैं जिन्हें वो समझ सकते हैं, ठीक है। जैसे बंगाल में जो रहते हैं वो बंगाली बोलते हैं, अगर उनसे तुम तमिल में बात करो तो वो नहीं समझ पाएंगे। तो वैसी कंप्यूटर की भी एक अपनी भाषा होती है, वो सिर्फ मशीनी भाषाओं को समझता है।
और जबकि प्रोग्राम्स वगैरह जो होते हैं वो अपनी अपनी भाषाओं में लिखे होते हैं, ठीक है, कुछ बाइनरी कोड में होते हैं, कुछ असेंबली में, अलग-अलग मतलब भाषाओं में लिखे होते हैं। तो ये क्या करता है, उन्हें पहले कन्वर्ट करता है मशीनी लैंग्वेज में, उसके बाद जो निर्देश दिए जा रहे हैं उनको समझ में समझता है, ठीक है। जैसे हमने किसी चीज़ का निर्देश दिया तो क्या करेगा जो कंप्यूटर होगा, पहले उसे मशीनी भाषा में कन्वर्ट करेगा कि ये कहना क्या चाह रहा है। तो जब मशीनी भाषा में कन्वर्ट होगा तब इसे समझ में आएगा कि ये निर्देश दिया गया, तब जाके वो उस पर प्रोसेसिंग करेगा, ठीक है, तब प्रोसेस करेगा। तो ये चीज़ होती है। और जो भाषा का अनुवाद होता है वो तीन तरीके से किया जाता है, वो हम आगे पढ़ते हैं।
तो कंप्यूटर में तीन लैंग्वेज ट्रांसलेटर पाए जाते हैं, ठीक है, तीन श्रेणियाँ होती हैं इनकी। पहला असेंबलर, दूसरा कंपाइलर और तीसरा होता है आपका इंटरप्रेटर, ठीक है। इनके बारे में भी थोड़ा थोड़ा जान लेते हैं हम सब। तो पहला लैंग्वेज ट्रांसलेटर है आपका असेंबलर। यह एक ऐसा प्रोग्राम होता है, असेंबली भाषा में लिखे गए किसी प्रोग्राम को पढ़ता है और उसका अनुवाद मशीनी भाषा में कर देता है। कहने का मतलब है जो असेंबलर होता है वह क्या करता है कि जो असेंबली भाषा में कोई भी प्रोग्राम होता है तो उसे ये कन्वर्ट कर देता है मशीनी भाषा में। जो असेंबली भाषा होती है उसे मशीनी भाषा में कन्वर्ट कर देता है। सेकंड होता है आपका कंपाइलर। यह एक ऐसा प्रोग्राम होता है जो किसी प्रोग्राम द्वारा उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा में लिखे गए सोर्स प्रोग्राम का मशीनी भाषा में अनुवाद करता है। मतलब जो कंपाइलर होता है वो क्या करता है कि जो हाई लेवल लैंग्वेज होती हैं उनको कन्वर्ट करता है मशीनी लैंग्वेज में। और इंटरप्रेटर होता है, इसका भी काम सेम ही होता है। यह भी किसी प्रोग्राम द्वारा उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा में लिखे गए सोर्स प्रोग्राम का अनुवाद मशीनी भाषा में कर देता है, ठीक है। कंपाइलर और इंटरप्रेटर का काम सेम ही है। और असेंबलर क्या करता है, ये असेंबली भाषा को कन्वर्ट करता है, जबकि कंपाइलर और इंटरप्रेटर क्या करते हैं, जो हाई लेवल लैंग्वेज होती हैं, उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, इनको कन्वर्ट करता है किसमें, मशीनी लैंग्वेज में। सेकेंड है आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। ऐसा सॉफ्टवेयर जिसे एक विशेष कार्य को करने के लिए बनाया जाता है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कहलाता है। यह कंप्यूटर को यूज़र की इच्छा अनुसार डेटा प्रोसेसिंग में सहायता करता है। मतलब हम कह सकते हैं कि एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर बे सॉफ्टवेयर होते हैं या बे प्रोग्राम्स होते हैं जिन प्रोग्राम के द्वारा यूज़र अपने डेली रूटीन का कार्य करता है, ठीक है। जो डेली में हम लोग कंप्यूटर में यूज़ करते हैं, मोस्टली जिन एप्लीकेशंस को यूज़ करते हैं वो सारे के सारे किस में आते हैं, तो वो आते हैं आपके एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में। जैसे हम लोग एम एस वर्ड यूज़ करते हैं तो वो किसमें आ जाएगा, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में आ जाएगा। एक्सेल यूज़ करते हैं, पावर पॉइंट यूज़ करते हैं, फोटोशॉप यूज़ करते हैं, ठीक है, पेंट वगैरह यूज़ करते हैं। तो जितने भी यूज़ करते हैं वो सारे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में आते हैं।
पॉइंट देखिए, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर आप नाम से समझ रहे होंगे, इसमें एप्लीकेशंस वगैरह सारी आती हैं, जिसमें हम एम एस वर्ड आ जाता है, पावर पॉइंट हमारा आ जाता है, एक्सेल वगैरह आ जाता है, जिसमें हम टेबल्स से रिलेटेड काम करते हैं, ठीक है, जोड़ना घटाना या टेबल से रिलेटेड जो काम होता है हम एक्सेल में करते हैं। जो ग्राफिक्स से रिलेटेड काम होता है हम पावर पॉइंट में करते हैं। और जो टाइपिंग वगैरह का रहता है, ठीक है, नोट्स वगैरह बनाना, टाइपिंग वगैरह करना, वो हम वर्ड प्रोसेसर या एम एस वर्ड में करते हैं। तो ये कहलाते हैं आपके एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, जहाँ पे हम जो हमारे सिस्टम सॉफ्टवेयर थे वो क्या करता था, वो कंट्रोल करता था चीज़ों को, विभिन्न एप्लीकेशंस के बीच में कम्युनिकेट करने में सहायता करता था, ठीक है, उनके बीच में संबंध स्थापित करता था। जबकि एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या करता है, ये कुछ किसी विशेष कार्य के लिए बनाए जाते हैं, ठीक है, सभी से रिलेटेड नहीं है, ये सिर्फ सिर्फ विशेष कार्य के लिए बनाए जा रहे हैं। जैसे हमें टाइपिंग करनी है तो हम एम एस वर्ड में करेंगे, अगर हमें टेबल से रिलेटेड कोई काम करना है तो हम एक्सेल में करेंगे, ग्राफिक्स से रिलेटेड कोई काम करना है तो हम पावर पॉइंट में करेंगे, या हमें फोटो वोटो वगैरह कुछ बनानी है तो हम फोटोशॉप का यूज़ करेंगे। तो सभी का अपना अपना कार्य रहता है, ठीक है। तो ये है आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर।
तो क्वेश्चन वगैरह बन सकता है कि सॉफ्टवेयर किसे कहते हैं, सॉफ्टवेयर के बारे में लिखिए, और सॉफ्टवेयर कितने प्रकार के होते हैं उनके बारे में लिखिए, या पूछ सकता है असेंबलर के बारे में, इंटरप्रेटर के बारे में, कंपाइलर के बारे में एक नंबर में, ठीक है। तो ऐसे करके क्वेश्चंस बनेंगे, इसमें ज़्यादा कुछ टफ नहीं बनेगा। मोस्टली जो क्वेश्चन आएगा वो ऑपरेटिंग सिस्टम से आएगा, जो हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन इसके बारे में आपको पता होना चाहिए, सिस्टम सॉफ्टवेयर से क्वेश्चन आ सकता है, तो इसके बारे में अच्छे से याद कीजिएगा। अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ। And thank you so much for watching this video.